जरूरी सूचना है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, study for civil services का Android app Google Play Store में आ चुका है, उसको प्लीज तुरंत इंस्टॉल कर लीजिए। और अगर आप study for civil services के सिर्फ ऐप से कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ परचेस करते हैं तो उसमें अप्लाई कूपन अगर आप ज्ञान सर जो है आप उसमें अप्लाई करते हैं, ये कूपन कोड है, तो उसमें 20% फीस तुरंत माफ हो जाएगी, मतलब 20% डिस्काउंट तुरंत उसमें लग जाएगा। ज्ञान सर लिखना है, normally Gyan sir, small letter में है सब कुछ, कोई स्पेस नहीं, कोई कॉलम नहीं, सिर्फ Gyan sir, G Y A N S I R. इस तरह से अगर कूपन कोड लगाते हैं आप ऐप में बाई करने से पहले जो अप्लाई कूपन वाले में आता है, तो 20% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। वीडियो देखिए।
दोस्तों यूपीपीसीएस के बाद में अब ऐसा लग रहा है कि जो आपका RO ARO का पेपर होना था 22 दिसंबर को, ये भी आपका Postpone हो सकता है, ठीक है। देखो इसका कारण ये है कि जो आपका uppsc आयोग है, हमारा उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, ये अब चाह रहा है कि जितनी भी परीक्षाएं हो उसमें जो क्वेश्चन पेपर हो वो आपके चार सेट में बने। कितने? चार सेट में जो है क्वेश्चन पेपर बने, ऐसा आयोग का कहना है। अब क्या आयोग ने बोल दिया तो ये हो जाएगा? नहीं, इसके लिए क्या करना पड़ेगा, जो उत्तर प्रदेश का आपका विधानसभा है वहां पे आपको बिल लेके आना पड़ेगा, जो वो कानून बनेगा, ठीक है। लेकिन ये बिल से कानून बनने में काफी टाइम लगेगा, इसलिए इसमें भी शॉर्टकट का तरीका अपनाया जाएगा कि जो अध्यादेश है, जिसको हम लोग english में ऑर्डिनेंस बोलते हैं, ठीक है, क्या ऑर्डिनेंस बोला जाता है, जो आपके गवर्नर लेके आते हैं आर्टिकल 213 के तहत अध्यादेश लाया जाएगा। अब अध्यादेश भी क्या तुरंत ला-, लाया जा सकता है? नहीं, इसमें पहले उत्तर प्रदेश में जो मंत्रिमंडल का कैबिनेट है उसकी मंजूरी चाहिए होगी, उसके बाद में ये गवर्नर के पास जाएगा, फिर राज्यपाल जो गवर्नर है आपके अध्यादेश जो है जारी करेंगे। तो इसमें भी आप सुन, आप सब लोग समझो कि इसमें भी थोड़ा आपको समय देखने को मिल सकता है, क्योंकि भैया ये उत्तर प्रदेश है, यहाँ पर हर चीज में आपको समय लगता है। तो भैया यही आपका जो कारण है कि जो आयोग है, तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग जितनी भी भर्ती परीक्षाएं हैं ना, इनको फुल प्रूफ बनाना चाहता है। तो जो प्रश्न पत्र, जो क्वेश्चन पेपर तैयार होगा, ये आपका चार सेट में होगा। अब इसके लिए क्या करना हो, आपका uppsc एक एक्ट भी है, एक अधिनियम भी बन रखा है, उसमें संशोधन की जरूरत है, अमेंडमेंट लाना पड़ेगा। अब संशोधन करने के लिए, ये मैंने आपको बताया ना, संशोधन के लिए भी बिल लाना पड़ता है, लेकिन उसमें बहुत लंबा समय लगेगा, पूरा तैयार होता है। इसके लिए क्या करा जाएगा, एक आपका अध्यादेश जो है वो ला, लाया जाएगा, जिससे जल्दी से जल्दी जो है आपका इस पे चेंज हो सके, ठीक है। कैबिनेट में भी प्रस्ताव भी आना है। उसके बाद में इसी कारण की वजह से यहाँ पे जितनी भी आपकी परीक्षाएं होनी है, जो आपकी uppsc है, ये तो हम लोग को भैया बहुत लोगों को कंफर्म हो चुका है, बहुत लोग अभी भी नहीं मान रहे हैं, ठीक है। जिस भी पक्ष में हो भैया नोटिस आ जाए, क्लियर हो जाएगा कि वो तो भैया Postpone हो जाएगा। उसके बाद में जो RO ARO है, ये भी आपको Postpone होते हुए दिख सकती है, ठीक है, क्योंकि हमको पता है जो आपकी उत्तर प्रदेश सरकार है, ये आपका पूरा परीक्षा जो लीक वाला आपका मामला था, इसको रोकने के लिए पूरा आपका पॉलिसी लेके आई थी कि जिसमें एकदम नियम थे कि किसी भी तरीके से जो है आपका परीक्षा जो है लीक ना हो। लेकिन इसी चक्कर में अब आगे लीक ना हो, इसके लिए आयोग जो तैयारी में लगा है, तभी जो है आपको टाइम देखने को मिल सकता है, ठीक है।
आप अगर ये देखेंगे, राज्य सरकार ने भैया आपका गड़बड़ियों को खत्म करने के लिए जून में ही विस्तृत दिशा निर्देश जारी किए थे। अब आयोग को भी इन सबको मानना है। एक समस्या और है जो हम लोग सुनते हैं ना, प्रिंटिंग प्रेस। अब देखो प्रिंटिंग प्रेस क्या होता है, जहां पे क्वेश्चन पेपर आपका छप रहा है, आपने टाइप कर दिया, लेकिन छपना भी तो है। जो प्राइवेट प्रिंटिंग प्रेस होती है ना, वहीं से देखा गया वहां पे भी लीक हो सकता है, मतलब चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं और होता भी है। तो उसको भी हमें क्या करना है, सरकारी बनाना, राजकीय बनाना है। तो इसमें भी जो है थोड़ा आपकी चर्चा चल रही है, इसमें भी टाइम लग सकता है, ठीक। आपका जो यूपीपीसीएस का था ये तो Postpone हो गया, इसका तो आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। बाकी RO ARO की अपनी तैयारी करते रहो, uppcs की भी। बस इस बार समस्या ये हुई है जो सब एस्पिरेंट को सोचना चाहिए। देखिए जो 2024 का साल है वो भैया ऐसा लग रहा है बर्बाद होते हुए दिख रहा है पूरा, क्योंकि 2024 में ही पूरा आपका uppcs का प्री भी होना था, मेंस भी होना था और आपका इंटरव्यू भी होना था। तो अभी तक तो हमको ये लग रहा है कि प्री जो है ना, प्री में ही समस्या लग रही है, प्री का एग्जाम में ही समस्या लग रही है। और बहुत सारे लोग जो भैया मार्केट में अलग अलग आपकी वो चलता रहता है डेट कि भैया प्री का एग्जाम uppcs का ये भी मार्च में चला गया। तो देखो क्या होता है आगे, बहुत लोग जो है इस पे भी अनुमान लगा रहे हैं, ठीक है। तो मैं आप लोगों को सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ, आप लोग सिर्फ अपना पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, uppcs RO ARO पढ़ते रहिए, ठीक है, क्योंकि जो डेली पढ़ेगा उसी का सिलेक्शन होगा। आप नहीं पढ़ रहे हो, कॉम्पिटिटर पढ़ रहा है। इस चैनल पे भी काफी मैं रिवीजन इनिशिएटिव चला रहा हूँ, उसको देखिए, एकदम आसान भाषा में मैं लेके आता हूँ आपके लिए पीपीटी मोड में, उसको आप लोग सब चेक करिए। मैपिंग वाली भी वीडियोस आती हैं, जैसे अभी मैंने इसराइल के ऊपर मैप पे बनाया उसका डिटेल मैप, तो उसको भी देखिए, इससे काफी कुछ जो है ना आपको फायदा होगा। और बाकी हम लोग का पेड ग्रुप भी चल रहा है, RO ARO का, uppcs 2025, 2024 का, 2024 का क्रैश कोर्स है, ठीक है। आप ज्वाइन करना चाहते हो तो इन नंबर पे कॉल करके आप ज्वाइन भी कर सकते हो। तो यही वीडियो भी खत्म करते हैं, नमस्कार।